पहला शमूएल का ग्रंथ उसका पूरा पहला अध्याय देखते हैं। इब्राहिम के पहाड़ी देश के रामतैम सोपिम नाम नगर का निवासी एल्काना नाम पुरुष था। वह इब्राहिमी था। असूब के पुत्र तोहू का परपोता, एलीहू का पोता और यरोहाम का पुत्र था। और उसके दो पत्नियां थी, एक का तो नाम हन्ना और दूसरी के नाम पेनिन्ना। अब पेनिन्ना के दो बालक हुए, परंतु हन्ना की कोई बालक ना हुआ। वह पुरुष यानी एल्काना प्रतिवर्ष अपने नगर से सेनाओं के यहोवा को दंडवत करने और मेल बलि चढ़ाने के लिए शिलो में जाता था। और वहां होफनी और फिनहास नाम एली के दोनों पुत्र रहते थे, जो यहोवा के याजक थे। और जब जब एल्काना मेल बलि चढ़ाता था, तब तब वह अपनी पत्नी पेनिन्ना को और उसके सब बेटे बेटियों को दान दिया करता था, परंतु हन्ना को वह दूना दान दिया करता था, क्योंकि वह हन्ना से प्रीति रखता था। तो भी यहोवा ने उसकी कोख बंद रखी थी, परंतु उसकी सौत इस कारण से कि यहोवा ने उसकी कोख बंद कर रखी थी, उसे अत्यंत चिढ़ाकर कुड़ाती रहती थी। और वो तो प्रतिवर्ष ऐसा ही करता था। और जब हन्ना यहोवा के भवन को जाती थी तो पनिन्ना उसको चिढ़ाती थी, इसलिए वह रोती और खाना ना खाती थी। इसलिए उसके पति एल्काना ने उससे कहा, हे हन्ना, तू क्यों रोती है और खाना क्यों नहीं खाती और तेरा मन क्यों उदास है? क्या तेरे लिए मैं दस बेटों से भी अच्छा नहीं हूं? तब शिलो में खाने और पीने के बाद हन्ना उठी और यहोवा के मंदिर की चौखट के एक अलंग के पास एली याजक कुर्सी पर बैठा हुआ था। और यह मन में व्याकुल होकर यहोवा से प्रार्थना करने और बिलख बिलख कर रोने लगी। और उसने यह मन्नत मानी कि हे सेनाओं की यहोवा, यदि तू अपनी दासी के दुख पर सच में दृष्टि करे और मेरी सुधि ले और अपनी दासी को भूल ना जाए और अपनी दासी को पुत्र दे, तो मैं उसे उसके जीवन भर के लिए यहोवा को अर्पण करूंगी और उसके सिर पर छुरा फिरने ना पाएगा। जब वह यहोवा के सामने ऐसी प्रार्थना कर रही थी, तब एली उसके मुंह की ओर ताक रहा था। हन्ना मन ही मन कह रही थी, उसके होंठ तो हिलते थे परंतु उसका शब्द सुनना पड़ता था। इसलिए एली ने समझा कि वह नशे में है। तब एली ने उससे कहा, तू कब तक नशे में रहेगी? अपना नशा उतार। हन्ना ने कहा, नहीं है मेरे प्रभु, मैं तो दुखिया हूं, मैंने ना तो दाख मधु पिया है और ना मदिरा। मैंने अपने मन की बात खोलकर यहोवा से कही है। अपनी दासी को ओछी स्त्री ना जान। जो कुछ मैंने अब तक कहा है वह बहुत ही शोकित होने और चिढ़ाए जाने के कारण कहा है। एली ने कहा, कुशल से चली जा, इस्राएल का परमेश्वर तुझे मन चाहा वर दे। उसने कहा, तेरी दासी तेरी दृष्टि में अनुग्रह पाए। तो वह स्त्री चली गई और खाना खाई और उसका मुंह फिर उदास ना रहा।
बिहान को वे सवेरे उठ यहोवा को दंडवत करके रामा में अपने घर लौट गए। और एल्काना अपनी स्त्री हन्ना के पास गया और यहोवा ने उसकी सुधि ली। तब हन्ना गर्भवती हुई और समय पर उसका एक पुत्र उत्पन्न हुआ और उसका नाम शमूएल रखा, क्योंकि वह कहने लगी, मैंने यहोवा से मांग कर इसे पाया है। फिर एल्काना अपने पूरे घराने समेत यहोवा के सामने प्रतिवर्ष की मेल बलि चढ़ाने और अपनी मन्नत पूरी करने के लिए गया। परंतु हन्ना अपने पति से यह कहकर घर में रह गई कि जब बालक का दूध छूट जाएगा तब मैं उसको ले जाऊंगी कि वह यहोवा को मुंह दिखाए और वहां सदा बना रहे। उसके पति एल्काना ने उससे कहा, जो तुझे भला लगे वही कर, जब तक तो उसका दूध न छुड़ाए तब तक यहीं ठहरी रह, केवल इतना हो कि यहोवा अपना वचन पूरा करे। इसलिए वह स्त्री वहीं घर पर रह गई और अपने पुत्र के दूध छुटने के समय तक उसको पिलाती रही। जब उसने उसका दूध छुड़ाया तो वह उसको संग ले गई और तीन बछड़े और एपा भर आटा और कुप्पी भर दाख मधु भी ले गई और उस लड़के को शिलो में यहोवा के भवन में पहुंचा दिया। उस समय वह लड़का ही था। और उन्होंने बछड़ा बलि करके बालक को एली के पास पहुंचा दिया। तब हन्ना ने कहा, हे मेरे प्रभु, तेरे जीवन की शपथ, हे मेरे प्रभु, मैं वही स्त्री हूं जो तेरे पास यहीं खड़ी होकर यहोवा से प्रार्थना करती थी। यह वही बालक है जिसके लिए मैंने प्रार्थना की थी और यहोवा ने मुझे मुंह मांगा वर दिया है। इसलिए मैं भी उसे यहोवा को अर्पण कर देती हूं कि वह अपने जीवन भर यहोवा के ही बना रहे। तब उसने वहीं यहोवा को दंडवत किया। पवित्र शास्त्र बाइबल में लिखी हुई इस घटना को हमने अभी तक पढ़ा है। पहला शमूएल का ग्रंथ, उसका पूरा पहला अध्याय देखते हैं, जहां एल्काना नामक एक व्यक्ति थे और उनकी दो पत्नियां थी, हन्ना और पेनिन्ना। पनिन्ना के बच्चे हुए थे, दो बेटे भी हुए थे, लेकिन हन्ना बांझ रही है, जिस कारण से उसे हमेशा चिढ़ाया जाता था। और प्रतिवर्ष जब मेल बलि चढ़ाने परमेश्वर की आराधना करने यरूशलेम के मंदिर में सब लोग जाते थे, एल्काना अपने दोनों पत्नियों और उनके बच्चों को लेकर परमेश्वर की आराधना करने सारे घराना समेत पहुंचता था। लेकिन जब भी वहां जाते थे, पनिन्ना उसे चिढ़ाई करती थी और हन्ना उदास होकर रोया करती थी। एक दिन जब उसका शोक और दुख बहुत ज्यादा बढ़ गया, मनी मन व्याकुल होकर मनी मन रोते हुए परमेश्वर के सामने प्रार्थना करती है। जिस प्रार्थना को परमेश्वर ने सुना, याजक एली ने बाद में कहा, यहोवा परमेश्वर जो तुझने मांगा है तेरा मुंह मांगा वर तुझे प्रदान करें। और ठीक उसी वचन के अनुसार एक साल के बाद एक बालक शमूएल उत्पन्न होते हैं, जिन्हें उनकी मां हन्ना ने याजक एली के पास शिलो के मंदिर में छोड़ दिया था।
जब हन्ना हमेशा रोते हुए उदास हुए रहती थी, उदास और रोती हुई हन्ना को मनाने के लिए और उसे खुश रखने के लिए एल्काना ने हर प्रकार की प्रयास किया, उसमें किसी कसर को उन्होंने नहीं छोड़ा। जब मंदिर में दान देने के लिए जाते थे, सबसे ज्यादा दान हन्ना के हाथों में दिया करते थे, दुगना भाग दिया करते थे, ताकि उदास ना रहे, ताकि वो रोती हुई ना रहे। थोड़ा और आगे बढ़कर हन्ना से एल्काना कहते हैं, हन्ना तू क्यों हमेशा रोती है, उदास क्यों रहती है, खाना क्यों नहीं खाती है, तेरा चेहरा क्यों उतरा हुआ है, उठो, खाना खाओ, उदासीनता से बाहर निकलाओ। तो हन्ना अपने बांझ होने के कारण अपनी दुखियारी और शोक की हाल बताती है। तब एल्काना अपनी पत्नी हन्ना से कहते हैं, हे हन्ना, क्या मैं दस पुत्रों के समान नहीं हूं? क्या मुझ में तो दस बेटों को नहीं देख सकती? क्या मैं तेरे लिए दस बेटों के बराबर का काम नहीं करता? क्या उनके बराबर का प्यार मैं तुझे नहीं दे सकता? क्या तू मुझ में अपने बच्चों को क्यों नहीं देखती? इस बात से भी हन्ना संतुष्ट नहीं होती है, क्योंकि एक बेटे की जगह एक पिता नहीं ले सकते हैं, एक पिता की जगह को पति नहीं ले सकते हैं, एक माँ की जगह को पत्नी नहीं ले सकती है, एक भाई की जगह को बहन नहीं ले सकती, एक बहन की जगह को भाई नहीं ले सकते हैं। परमेश्वर ने जब मनुष्यों को इस संसार में बनाया था, मनुष्यों को परमेश्वर ने रिश्तों में, संबंधों में जोड़ दिया था। माता पिता, बेटा बेटी, भाई बहन, दादा दादी, नाना नानी, चाचा चाची, मामा मामी, भांजे भतीजे, परमेश्वर ने इतने सारे रिश्तों को रखा है। हर एक रिश्ता, हर एक व्यक्ति अपने अपनी जगहों पर महत्व रखते हैं। हम चाहकर भी किसी और की जगह लेने की कोशिश करें, लेकिन उस जगह को पूरा नहीं कर सकते हैं। एक पति अपने पत्नी को उसके पिता के जैसा प्यार कर सकता है, लेकिन अंत में उसको उसका पिता ही चाहिए। एक पत्नी अपने पति को उसके मां के जैसा प्यार दे सकती है, लेकिन अंत में पति को उसका मां ही चाहिए। ठीक इसी प्रकार से हर एक रिश्ता है, कोई रिश्ता एक दूसरे के साथ बदल नहीं सकता और कोई व्यक्ति कोई रिश्ता किसी और की जगह नहीं ले सकते हैं। हन्ना यही बात को समझाने की कोशिश कर रही थी, एल्काना इस बात को समझ नहीं पा रहे थे। एक बांझ हूं मैं, एक स्त्री हूं, मैं एक पत्नी हूं, लेकिन मुझे मां बनना है, मुझे भी मेरे बेटे चाहिए, मुझे भी मेरा बच्चा चाहिए। एल्काना इस बात को पूरी तरह समझ नहीं पाए हैं। बस उनके दुख को जानते हैं, उनके दर्द को जानते हैं। पैसा देकर, दान देकर उस दर्द को मिटाने की कोशिश किए। बच्चों की जगह एल्काना खुद बच्चा बनकर उसके सामने शायद खेलने लगा। ये आपकी कल्पनाओं के लिए हम छोड़ देते हैं किस प्रकार हन्ना बच्चों की मांग करती है और एल्काना कहते हैं कि क्या मैं दस बेटों के समान नहीं हूं।
एल्काना ने क्या क्या किया होगा अपनी कल्पना में आप लोग सोच सकते हैं, लेकिन फर्क सिर्फ इतना है, इतने सारे हरकतें करके और इतना प्यार दिखाकर बेटों की तरह, बच्चों की तरह हन्ना के सामने एल्काना अपने आप को दिखाते हैं, फिर भी वो संतुष्ट नहीं होती हैं। इस संसार में कोई भी रिश्ता किसी और रिश्ते के साथ में भरपाई नहीं कर सकता। एक पति का स्थान पति का होता है, पत्नी का पत्नी का होता है, माँ पिता के स्थान उनका होता है, भाई बहन के स्थान उनके होते हैं, रिश्तेदारों के स्थान उनके होते हैं, मित्रों के स्थान उनके अपने होते हैं। हम इन सारे बंधनों को कम करके एक व्यक्ति में लाने की कोशिश करते हैं, ये बहुत गलत बात है। अगर एक पति अपनी पत्नी से कहे, आपके माँ की जगह, आपके पिता की जगह, आपके भाई बहन, आपके काका काकी, मामा मामी, चाचा चाची, इन सब की जगह उनके प्यार को मैं दिखाऊंगा, बस इतना करो, उन सब से दूर हो जाओ, उनसे रिश्ता तोड़ दो, उनसे कोई संबंध ना रखना, तो ये मनुष्य जो काम कर रहे हैं वो बहुत गलत काम है, क्योंकि वह किसी रिश्ते में बैठ नहीं सकता, किसी संबंध में नहीं बैठ सकते हैं। वो अगर ठीक से बैठ पाते हैं तो सिर्फ पति की जगह पर बैठ पाते हैं, बच्चों की जगह नहीं ले सकते हैं, भाई बहन की जगह नहीं ले सकते हैं। ठीक उसी प्रकार से कोई भी मनुष्य किसी और रिश्ते में जाकर किसी की भरपाई नहीं कर सकते हैं। इसलिए हन्ना परमेश्वर के पास जाकर बिलख बिलख कर रोने लगी, अपनी दुखी हाल सुनाने लगी। उनके मन की हाल को और उनके मन की व्यथा को, उनके जीवन की गाथा को परमेश्वर ने देखा है और परमेश्वर की प्रार्थना को उत्तर देने, उनके दुखियारी हाल को मिटाने, उनकी उदासीनता को हटाने, उनकी चिंता को दूर करने, उन्हें जो बांझ कहकर चिढ़ाए करते थे उस बदनामी से, उस अपमान से उसे दूर करने और उनका भी अपना एक बेटा देकर उन्हें खुश करने के लिए परमेश्वर ने निर्णय किया और उनका मुंह मांगा वर उन्हें प्रदान कर दिया। उस बेटे को पाने के बाद में हन्ना क्या करती है? परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं। और जिस तरह परमेश्वर से उन्होंने प्राप्त किया, परमेश्वर के वचन को लिया है और परमेश्वर को वचन भी दिया है, ठीक उसी प्रकार से उस बालक को ले जाकर मंदिर में दे देती हैं और परमेश्वर के भवन में छोड़ देती हैं। और याजक एली से कहते हैं, इस बालक को मैंने आपके ही सामने यहोवा के सानिध्य में मन्नतें रखकर प्रार्थना कर प्राप्त किया है। ऐसे मैं वापस परमेश्वर को समर्पित करने के लिए आई हूं। इसे अपने ही पास रहने दीजिए, ये अपनी उम्र भर यहोवा की सेवा करता रहेगा। हन्ना ने परमेश्वर से मांग कर लिया, वापस परमेश्वर को दे दिया। परमेश्वर हन्ना के जीवन से प्रसन्न हुए हैं। शमूएल के बाद में उन्हें और भी बेटा बेटियों को दिया है। लेकिन इन सबसे बढ़कर इस बालक शमूएल को जिसे शिलो में मंदिर में छोड़ दिया था, वो मंदिर में पलता गया, बड़ा होता गया और परमेश्वर के सानिध्य में बड़ा होता गया, परमेश्वर के वचनों को सीखता गया, प्रभु की आशीषों को प्राप्त करते गए और परमेश्वर का अभिषेक से भरे गए हैं। और इस्राएल देश में सबसे पहला भविष्यद्वक्ता नबी के रूप में परमेश्वर ने शमूएल को चुना था।
आज आप और मैं भी कई सारी प्रार्थनाएं करते हैं। आपका मन का हाल, आपके मन के दुख शायद हन्ना के जैसी हो सकती हैं। आपकी प्रार्थनाएं भी हन्ना के जैसी हो सकती हैं। आपकी आंसुएं हन्ना के समान हो सकती हैं, बेटा के लिए नहीं परंतु किसी और चीज के लिए। किसी भी चीज के लिए आप मांग रहे हो, किसी भी व्यक्ति के लिए मांग रहे हो, रिश्ता के लिए मांग रहे हो, आज प्रभु यीशु मसीह के नाम में आपको मैं आश्वासन दिलाना चाहता हूं। विश्वास की प्रार्थना कीजिए। आपकी दुखियारी हाल, आपकी शोक स्थिति को परमेश्वर के सामने लेकर जाइए। इस संसार में भले आपको कोई समझ नहीं पाएंगे, आपके साथ कोई दे नहीं पाएंगे, लेकिन आपको समझने वाले, आपके साथ देने वाले, आपके सृजनहार परमेश्वर निश्चय आपको समझेंगे और आपका साथ देंगे, आपकी मन्नतों को पूरा करेंगे, आपकी प्रार्थनाओं को सुनेंगे, आपकी हर एक प्रार्थना का उत्तर देंगे। शायद हो सकता है कुछ प्रार्थना का उत्तर तुरंत मिल जाए, शायद हो सकता है थोड़ा इंतजार करना पड़े, या शायद हो सकता है कुछ प्रार्थना ऐसे हैं जो परमेश्वर आपसे कहें कि मेरा बेटा बेटी वो मेरी इच्छा में नहीं है, उसे भी सर झुकाकर स्वीकार करने के लिए सिद्ध हो जाए। आध्यात्मिक जीवन की दैनिक खुराक के हमारे हर एक श्रोता के लिए आज सुबह हमें दुआ करते हैं। यदि आप हन्ना की तरह किसी चीज को लेकर शोकित हैं, दुखी हैं, आप परमेश्वर के सामने बिलक बिलक कर रोते हैं, आपके आंसू को कोई देख नहीं पाते हैं, आपके हाल को कोई समझ नहीं पाते हैं, आप प्रार्थना इस प्रकार करते हैं कि परमेश्वर अपनी नजर तुरंत आपके ऊपर लेकर आए, अपने सामर्थ्य आपके ऊपर लेकर आए, अपने अभिषेक से भरा हुआ हाथ आपके ऊपर रखे और परमेश्वर अपना मन आपके साथ में मिलाए, आपके विचारों में लीन हो जाए, आपकी भावनाओं को, आपके विचारों को, आपकी हाल को समझे और परमेश्वर तुरंत आपको छुटकारा दे। इस प्रार्थना को आप भी अपने मन ही मन कीजिए और निश्चय परमेश्वर वचनों के समाप्ति के बाद, आपकी प्रार्थना की समाप्ति के बाद आपके पास उत्तर लेकर आएंगे। जिस प्रकार हन्ना धन्यवाद के साथ में यहोवा के भवन में वापस गई और परमेश्वर के सामने उसका मुंह मांगा वरदान को प्राप्त किया हुआ, उस खुशी में खुदा को धन्यवाद की, ठीक आप भी इसी प्रकार से आज जो प्रार्थना आप कर रहे हैं, आज जिस प्रकार की प्रार्थना आपके लिए की जा रही है, उस प्रार्थना का प्रतिफल को पाएंगे और जल्दी आप भी परमेश्वर के सामने गवाह ठहरेंगे। दुआ करते हैं आपके लिए कि आपकी दुखी हाल आपसे दूर हो जाए, आपकी शोकित हाल आपसे दूर हो जाए, आपके मन को किसी भी कारण से ठेस क्यों ना पहुंचा हो, आपके मन किसी भी कारण से दुखी क्यों ना हो, उदास क्यों ना हो, आवाज बिखरे हुए हैं, आप टूट गए हैं, लेकिन प्रभु यीशु मसीह के नाम में इन वचनों को आप सुनते हैं तो परमेश्वर तुरंत आपको चंगा करेंगे। परमेश्वर के वचनों का विश्वास कीजिए, उनके पवित्र शास्त्र का अध्ययन कीजिए, अपना कर्तव्य प्रार्थना कीजिए, आराधना कीजिए, वचनों का ध्यान कीजिए, मनन कीजिए।
आध्यात्मिक जीवन सुनते रहिए, सुनाते रहिए। अपना ख्याल रखिए, अपनों का भी ख्याल रखिए और दूसरों का भी ख्याल रखिए। जब आप दूसरों का और अपनों का ख्याल रखते हैं, परमेश्वर उसके बदले में आपकी भी ख्याल रखेंगे। खुदा आप सबको बहुत आयत की आशीष दे। कल फिर मिलेंगे। God bless you.